जहां एक तरफ Tejashwi यादव अपने पार्टी को मजबूत कर रहे हैं, Nitish कुमार गठबंधन को मजबूत करने में लगे हैं। कांग्रेस ये प्रयास कर रही है कि किसी तरीके से बिहार में इस समय अच्छा प्रदर्शन किया जाए। वहीं दूसरी तरफ भाकपा माले कह रही है कि नौ सीट नहीं दीजिएगा तो गठबंधन का औकात बता देंगे। भाकपा माले की विधायक कहते हैं कि अगर गठबंधन में हम शामिल नहीं रहते तो राजद का औकात पता चल जाता 2020 में, राजद को पता चल जाता कि उनके कितने विधायक जीत कर आए हैं। हम गठबंधन में शामिल हुए तभी राजद के इतने विधायक जीत कर आए हैं। और अब 2024 के लिए मारामारी अभी से ही शुरू हो गई है। हमने पहले ही कहा था कि इस गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर खूब खींचतान मचने वाली है। और अब देखने वाली बात यह है कि भाकपा माले की बात Tejashwi यादव और Nitish कुमार मानते हैं कि नहीं। चलिए आसान भाषा में आपको हम समझा देते हैं कि भाकपा माले आखिर नौ सीटों पर क्यों दावेदारी अपनी पेश कर रही। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि भाकपा माले ने नौ सीटों पर ताल ठोक दिया है। पांच सीटों का तो उन्होंने कहा था कि पांच सीट जहां से हम मजबूत हैं, और चार सीटों पर फिर उन्होंने बताया कि यहां भी हम मजबूती के साथ काम कर रहे हैं। अब 40 में से 9 सीट भाकपा माले को चाहिए और हर हाल में चाहिए। कांग्रेस को 10 सीट हर हाल में चाहिए और उसके बाद जो बचेगा उसमें जेडीयू और राजद आपस में बांट लेगा। वहीं एक तरफ Tejashwi यादव और Nitish कुमार ये प्लान बना रहे हैं कि 15-15 पर हम लड़ लेंगे, कांग्रेस को 8 दे देंगे और भाकपा माले को 2 दे देंगे। और अब भाकपा माले कह रहा है कि हमको तो 9 चाहिए, यहां 2 की तो बात ही छोड़ दीजिए, यानी 7 माइनस तो भाकपा माले नहीं सहेगा। 9 सीट का दावा कर रहा है और अगर 2 दिया जाए तो बिल्कुल नहीं सहेगा। और अब भाकपा माले के विधायक कह रहे हैं कि किस गठबंधन की आप बात कर रहे हैं, कौन सा पार्टी मजबूत है। अगर आपको ये जानना है ना तो अकेले चुनाव लड़कर देख ले, अकेले चुनाव लड़ेंगे ना तब पता चल जाएगा राजद को, यानी Tejashwi यादव को पता चल जाता 2020 के विधानसभा चुनाव में अगर अकेले लड़े होते तो। भाकपा माले इनके साथ नहीं रहता तो इनके जो विधायक जीत कर आए वो विधायक जीत कर नहीं आते, ये सिमट जाते। 2015 में जो इनके 80 विधायक थे और 2020 में जो इनके 76 विधायक जीत कर आए वो नहीं आते, वो 10 या 20 ही जीतते अगर भाकपा माले इनसे गठबंधन नहीं करता। भाकपा माले के विधायक ये भी कह रहे हैं कि अकेले आज तक कोई पार्टी चुनाव लड़के दिखा दे उसका औकात पता चल जाएगा, लेकिन भाकपा माले अकेले चुनाव लड़कर भी विधानसभा में पहुंचा है और भाकपा माले की यही हैसियत है। और भाकपा माले ये भी बता रहा है कि हम मजबूत है और हमारी अगर मजबूती देखना है तो आप क्षेत्र में जाइए, जिस जिस लोकसभा का हम नाम ले रहे हैं वहां पर Nitish कुमार और Tejashwi यादव जाकर पता कर ले कि भाकपा माले का कितना वोट है और उनका कितना वोट है। अब आरा में आरा में भाकपा माले तो लड़ा था, लेकिन अब भाकपा माले कह रहा है कि आरा भी चाहिए, पटना साहिब भी चाहिए और उसके बाद हमें बेगूसराय, सिवान, जहानाबाद, इन तमाम सीटों पर भाकपा माले ने अपना दावा ठोका है। उन्होंने भाकपा माले का यह साफ तौर पर कहना है कि जितनी सीटें कांग्रेस को मिलेगी उतनी सीटें हमें भी चाहिए, जितनी सीटें कांग्रेस लेकर संतुष्ट हो जाएगी उतनी ही सीटें हमें दे दीजिए, हम भी संतुष्ट हो जाएंगे। हम बगावत करना नहीं चाहते हैं, हम कांग्रेस की तरह बगावत नहीं करेंगे, लेकिन सम्मानजनक सीट हमें चाहिए। और अब देखने वाली बात यह है कि 40 सीट ही है और 40 सीट में राजद को 15 सीट चाहिए, जेडीयू को भी 15 से 16 सीट चाहिए। 15 पर Nitish कुमार कह रहे हैं कि हम संतुष्ट हैं, हो जाएगा मेरा काम। कांग्रेस को 10 सीट चाहिए और भाकपा माले को 9 सीट चाहिए। अब उनचास सीट कहां से आएगा? बिहार में तो 40 सीट ही है और इसी में सबको संतुष्ट करना है। अब देखने वाली बात यह है कि ये पूरा मामला कैसे होगा। और उसके बाद अगर गठबंधन में बिहार से एक दो दल और भी शामिल हो गया इंडिया गठबंधन में, तब तो और मारामारी होने लगेगी। अब देखिए आगे क्या होता है। जेडीयू और राजद 15 से नीचे से उतरने पर तैयार नहीं है, कांग्रेस कह रही है कि 10 से हम नहीं मानेंगे और भाकपा माले कह रही है हमें भी 9 चाहिए। अब देखिए आगे क्या होता है। बहरहाल इसके बारे में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.